हेलो दोस्तों, मेरी चैनल Textalk में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि किस प्रकार से आप लेस का design rapier jacquard के अंदर लेस का design कैसे बनाना है, उसके अंदर साइज इंसर्ट क्या और कैसे करना है, क्रॉप कैसे करना है, वो मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो दोस्तों वीडियो पूरा देखिएगा और मेरी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा ताकि इसी तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपको सबसे पहले मिलते रहे। तो देखिए दोस्तों अभी चालू करते हैं। तो मेरे पास ऑलरेडी अभी स्केच का design है जो कि मैंने स्केच करवाया हुआ था और मैंने उसी पे से लेस का design बनाया था। तो अभी मैं वही वाला लेस यहाँ पे लेने वाला हूँ। तो सबसे पहले आपको Photoshop के अंदर वो वाला photo इंसर्ट कर लेना है। तो देखिए कुछ इस प्रकार से यहाँ से डायरेक्ट ही Photoshop में इंसर्ट हो जाता है। तो अभी इंसर्ट करने के बाद सबसे पहले आपके पास उसका photo या तो फिर उसकी साइज़ किस प्रकार से वो होनी चाहिए। तो अभी आप देख सकते हो यहाँ पे मेरे जो लेस है वो कुछ इस प्रकार से बनने वाला है, इस टाइप से, जो कि मेरा किलोमीटर के हिसाब से साइड का लेस है वो इस प्रकार से बनने वाला है। तो अभी मुझे इसमें क्या करना है, इसकी देखिए विड्थ है अभी मेरे पास 5.50 इंच और इसकी इस प्रकार से वर्टिकल है मेरे पास 5.50 इंच। तो अभी ये 5.50 इंच है, ये इसका डबल पार्ट है, यहाँ पे डबल, क्योंकि ये वाला लेस ये वाला figure same to same double लगेगा तब जाके मेरा 5.50 इंच होएगा। लेकिन अभी डबल लगाने के लिए अपनी स्केच हमने आधा ही करवाया है क्योंकि हमें उतना ही चाहिए होता है, क्योंकि डायरेक्ट वो डबल होने वाला है। तो अभी देखिए हमें क्या करना होगा, सबसे पहले आप इसको क्रॉप कर लीजिए design को अच्छे से। तो क्रॉपिंग का टूल यहाँ से आप सी क्लिक करके या तो यहाँ से भी ले सकते हो, और आपके क्रॉपिंग के टूल्स के टाइम पे आपका पर्सपेक्टिव टूल्स भी चालू होना चाहिए, तो आप अच्छे से क्रॉप कर पाओगे। देखिए कुछ इस प्रकार से भी रख लो। यहाँ पे देखिए पर्सपेक्टिव टूल्स है, अगर वो ऑन नहीं रखोगे तो देखिए ये आप मूव करोगे तो पूरा का पूरा लेंथ मूव होएगा, यानी कि राइट साइड का डॉट और लेफ्ट साइड का डॉट दोनों एक ही साथ में मूव करता है। देखिए अगर ये पर्सपेक्टिव का टूल्स चालू है तो एक साइड का एक ही टाइम पे मूव करेगा। तो देखिए हमें अभी चार डॉट्स चाहिए होना चाहिए होता है, चूँकि मैं अभी देखिए सभी डॉट्स को एग्जैक्टली पॉइंट पे जाके रखने वाला हूँ ताकि मेरा क्रॉपिंग अच्छे से और design भी मुझे अच्छे से निकले। देखिए अभी दो पॉइंट कट टू कट हो गए, यहाँ पे क्रॉसिंग पे, यहाँ पे क्रॉसिंग पे, सेम टू सेम यहाँ पे भी क्रॉसिंग पे करना है। आप ये जूम आउट और zoom in control plus control plus plus की साइन से कर सकते हो, और जूम आउट करने के लिए कंट्रोल प्लस माइनस कर सकते हो। देखिए इस प्रकार से मैंने अभी ये चारों डॉट्स मिला लिए एग्जैक्ट पॉइंट पे। तो देखिए अभी design एग्जैक्ट जैसे बनाई थी उसी प्रकार से आ रही है। तो अभी इसको सिंपली एंटर कर देना है। अभी मुझे याद रखना है कि मेरा हॉरिजॉन्टल जो विड्थ था वो 5.50 इंच है और मेरा वर्टिकल था वो भी 5.50 इंच है, लेकिन इसका दो गुना यानी कि आधा भी हो जाएगा 5.50 इंच डिवाइड बाई टू यानी कि 2.75 इंच अभी मेरा डिज़ाइन है। तो अभी सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा, देखिए ये जो लेस है वो साइड में लगने वाला, यानी कि मेरे वर्टिकल जो भी यान आएगा वो मेरा वार्प आएगा और मेरा जो हॉरिजॉन्टली जो भी आएगा वो मेरा वेफ्ट आएगा। तो अभी रीड और पिक आपके मशीन के अंदर कितनी है वो आपको मैन्युफैक्चरर से बात कर लेनी है, जो कि मशीन का ऑपरेटर होता है उनसे भी बात कर लो, या तो मशीन के जो ओनर है उनसे बात कर लो कि उनको उनके मशीन के अंदर क्या रीड और क्या पिक है वो आपको बता देंगे, तो उस हिसाब से आपको करना है। तो देखिए अभी जो जनरल रीड और पिक चल रही है वो मैं अभी यूज़ करने वाला हूँ। तो अभी रीड चल रही है सौ की और पिक चल रही है फिफ्टी की, ठीक है। तो अभी सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा, आपका जो यहाँ पे विड्थ था वो था 5.50, तो उसको क्या करना है, इनटू आपके जो वर्टिकल यानी आने आने वाले हैं वो है वार्प, तो यानी कि वार्प है यानी कि वो रीड में जाएंगे, तो इनटू आपको करना है हंड्रेड, तो इज इक्वल टू कर दीजिए, तो यहाँ पे आ गया 550। तो वो आपको यहाँ पे इंसर्ट करना है इमेज साइज के अंदर जाके विड्थ में, इसकी विड्थ है 550 और इसी हिसाब से आपको इंसर्ट यहाँ पे करना है 2.75 हमने जो यहाँ पे अभी यूज़ किया था 5.5 डिवाइड बाई टू, यानी कि ये हाफ अभी ये पोर्शन पूरा हाफ है, तो 2.75 आ गया। इनटू मैंने अभी आपको क्या बताया था कि जो हॉरिजॉन्टली चलने वाले हैं वो मेरे पीक है, तो मेरी पीक यानी कि मुझे ppi डालना है, तो मेरा वेफ्ट कितने आएंगे वो है मेरे 50 एक इंच के अंदर, तो ये मेरी हाइट आ गई one point one thirty seven point five. तो आपको इसको राउंड फिगर में लेना है 138 में, ठीक है। तो आप यहाँ पे इंसर्ट कर सकते हो 138। तो अभी आपकी ये design कंप्लीट हो चुकी है। फिर आप ओके करते ही आपकी design कंप्लीट हो जाएगी। लेकिन इसका दूसरा तरीका भी है, अगर आपके पास साइज नहीं है लेकिन आपने जो ये क्रॉप कर लिया है तो आपको ये design कंप्लीटली दिख रहा है, तो आप इसका दूसरा एक प्लान भी यूज़ कर सकते हो। आपको किसी भी एक साइड की साइज पता होनी चाहिए, चूँकि अभी मुझे ये वाली पता है कि 550 है, देखिए ये वाला हॉरिजॉन्टल मुझे पता है कि 550 है, तो अभी मैं क्या करूँगा, देखिए यहाँ के कांस्टेंट प्रोपोर्शन रेशियो आपको ऑन रखना है, आप यहाँ पे इंसर्ट कर दीजिए 550, तो अभी ऑटोमेटिकली यहाँ पे आप हो गया 276। देखिए अभी आपको देखना है तो वापस करके मैं दिखाता हूँ, यहाँ पे प्रोपोर्शन रेशियो चालू कर दीजिए। अभी यहाँ पे डायरेक्ट इंसर्ट कीजिए 550। किस हिसाब से 550 आपको इंसर्ट करना है, 5.5 इंच मेरा साइज है इंटू मेरी 100 की रीड है। आपको सिर्फ एक पार्ट पता होना चाहिए, दूसरा पार्ट अपने आप ही आ जाएगा। देखिए अभी इज इक्वल टू 550 हो गया। अभी आपको वर्टिकल लेंथ कितनी है मालूम नहीं है, तो आप उसका कैसे पता चला लगा सकते हो, तो आपको क्या करना पड़ेगा, अभी जो आया 276 वो आया आपके विड्थ के हिसाब से, तो आपको क्या करना है, उसमें रीड कितना था हंड्रेड का, तो आपको डिवाइड बाय हंड्रेड कर देना है, यानी कि आपका हो गया टू पॉइंट सेवेंटी सिक्स। और आपका पिक तो आपको ओनर से पूछना है, जो कि वो आपको बताएगा ही, उसमें कोई छेड़छाड़ नहीं की जा सकती। तो इंटू आप फिफ्टी कर लीजिए डायरेक्ट। तो देखिए डायरेक्ट आ गया वन थर्टी एट, जो कि हमारा उसमें भी वन थर्टी एट आया था, डायरेक्ट इसमें भी आया। इसमें मुझे पता नहीं था कि टू पॉइंट सेवेंटी फाइव मेरी हाइट है, लेकिन मैंने कैसे पता चला लगाया, टू सेवेंटी सिक्स डिवाइड बाय मेरा जो ई पी आई था वो कर दिया, तो डायरेक्ट आ गया, इंटू मैंने कर दिया जो मेरा पिक था वो, तो आ गया वन थर्टी एट। तो डायरेक्ट देखिए यहाँ पे मैं वन थर्टी एट, अभी पुट यहाँ पे वन थर्टी एट जब कर रहे हो तो आपको ये प्रोपोर्शनल रेशियो बंद करना पड़ेगा। देखिए अभी चालू है तो ऊपर वाला साइज भी मेरा गलत हो गया, तो फिर मैं वापस यहाँ पे फाइव फिफ्टी और वन थर्टी एट कहते ओके कर लेता हूँ। जैसे ही ओके करोगे ये design कंप्रेस हो जाएगी। देखिए कुछ इस प्रकार से अभी design कंप्रेस हो गई, क्योंकि मेरा रीड है सौ का और मेरा पी के फिफ्टी का, यानी कि design वो आधी कंप्रेस हो गई। अभी इसको आपको फाइल सेव एज करके ले लेना है डेस्कटॉप पे ही। देखिए सेव हो चुका है अभी फाइल। अभी आपको क्या करना पड़ेगा, ये मेरा लेस का फाइल है, यहाँ पे मैं इसका नाम रख लेता हूँ लेस design, ओके। तो अभी इसको डायरेक्ट आप टेक्सेल के अंदर जाके इंसर्ट करिए, फिर आपको यहाँ पे कलर रिड्यूस करना पड़ेगा, ओके कर दीजिए। देखिए अभी मेरी design एज इट इज़ दिख रही है, लेकिन आप जब रीड और पिक डालोगे इसके अंदर तो आपकी design जो पहले जैसी दिख रही थी वैसी डायरेक्ट दिखने लगेगी। रीड क्या है, मेरी हंड्रेड की है तो आपको यहाँ पे रीड डालना है जो कि एक्स के फॉर्मेट में और वाई के फॉर्मेट में जो मेरा पीक है तो यहाँ पे पीक डालना है, आपको सिंपली ओके कर देना है। फिर अब देखिए यहाँ पे टोगल पेपर फॉर्मेट है जो कि रीड पिक के हिसाब से मशीन से कपड़ा कैसा निकलेगा वो दिखाएगा, तो आप ऑन कर लीजिए। तो देखिए मेरी design डायरेक्ट हो चुकी है। तो अभी आपको ये photo में ऐसा लग रहा होगा कि design मेरी आधी ही है, बाकी आधी design कहाँ से आएगी। तो देखिए आपको क्या करना पड़ेगा, आप जब आधा एडिट कर लोगे फिर आपको करना पड़ेगा कंट्रोल ए से सिलेक्ट सी और ई, फिर आपको करना पड़ेगा जो भी यहाँ पे हाइट है 138 की, आप वहाँ पे 138 दूसरा इंसर्ट कर दीजिए, ओके। फिर आपको जो आपने फाइल कंप्लीट किया है वो वहाँ यहाँ पे ले लीजिए और इसका रोटेशन कर दीजिए। तो कुछ इस प्रकार से देखिए आपका पूरा लेस का design कंप्लीट हो जाएगा। जब आप ये ऑल ओवर करोगे तो आपका फ्लावर भी यहाँ पे कंप्लीट हो जाएगा और ये भी हो जाएगा, लेकिन आपको काम कितना करना है, सिर्फ आधा ही करना है। देखिए कुछ इसी प्रकार से यहाँ पे देखिए इसका टेम्पल ऊपर का है वो भी मेरा फ्लावर का फिगर पूरा हो चुका है, लेकिन आपको काम करना पड़ेगा सिर्फ आधा ही, क्योंकि आपकी आधी design रिपीट लग रही है, तो क्या आपको पूरी मेहनत नहीं करनी पड़ेगी। आधी मेहनत करो फिर आधी कॉपी करके वापस पोर्शन में यहाँ पे जितनी हाइट है वहाँ पे रख दीजिए, ताकि आपकी design complete as it is आ जाएगी। ठीक है दोस्तों, तो मुझे लगता है कि आपको ये पोर्शन में लेस के design कैसे बनाना है वो आपको पता चल गया होगा, और अगर पता नहीं चला है तो मैं वापस से बताऊंगा। ये मैंने वीडियो बनाया कि स्केच में से कैसे बनाना है और कैसे इसके साइज में इंसर्ट करना है। अभी मैं इसके अगले वीडियो जब मैं बनाऊंगा तब इसमें बताऊंगा कि किस प्रकार से आपके पास photo आया है, वो photo को क्रॉप करने के बाद उसमें साइज कैसे इंसर्ट करना है, क्योंकि मेरे पास तब लिखा हुआ साइज नहीं होएगा तो अपने वो डायरेक्टली उसी टाइम पे यूज़ कर लेंगे कि किस प्रकार से वो ट्रिक यूज़ की जा सकती है और आपको डायरेक्ट पता चल जाए। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए। और हमने सुपर चैट भी ऑन कर लिया है, जो एक्टिवेट कर लिया है, तो वो सुपर चैट का भी मजा आप ले सकते हो। अगर मेरी वीडियो अच्छी लगती हो तो सुपर चैट में भी आप मुझे स्टिकर भेज के मुझे एनकरेज कर सकते हो। थैंक यू दोस्तों।